A T K का सात विदेशी खिलाड़ी का लिस्ट सामने आ चुका है जिनको उन्होंने रजिस्टर किया है I S L season six के लिए। साथ साथ नॉर्थ यूनाइटेड F C, Bengaluru F C और केरला ब्लास्टर एफ सी का न्यू किट लॉन्च हो चुका है। तो FB Talk के एक और एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है और इस एपिसोड में मैं आपको I S L season six के साथ साथ India National Football टीम से जुड़े बहुत सारा अपडेट देने वाला हूं। तो पहले बात कर लेते हैं I S L season six के लिए कुछ टीमों ने अपना प्री सीजन मैच खेला है, उन सभी प्री सीजन मैच के रिजल्ट के बारे में। तो सबसे पहले नॉर्थ यूनाइटेड एफ सी ने एक प्री सीजन मैच खेला है मिनर्वा पंजाब के साथ, जहां पर स्कोर लाइन था दोस्तों जीरो जीरो, यानी कि ड्रॉ हो गया था ये मैच। दोनों के तरफ से कोई भी गोल नहीं लगा पाया था। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट खबर आ रहा है केरला ब्लास्टर एफ सी के नेक्स्ट प्री सीजन मैच के लिए। तो दोस्तों केरला ब्लास्टर एफ सी अपना नेक्स्ट प्री सीजन मैच खेलने वाला है केरला का संतोष ट्रॉफी का जो टीम है उस टीम के साथ ही तीन अक्टूबर को कोची में। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट एफ सी गोवा का नेक्स्ट प्री सीजन मैच आज ही होने जा रहा है शाम साढ़े सात बजे मैच होगा दोस्तों रियल कश्मीर के साथ। और दोस्तों एकदम ओपन एंट्री है, कोई भी एंटर कर सकता है ग्राउंड पर। और इसके बाद दोस्तों next A T K versus Mohammedan S C एक प्री सीजन मैच हुआ, जहां पर मोहम्मडन एस सी ने एटीके को एकदम धूल चटा दिया। मोहम्मडन ने टोटल पांच गोल लगाया था और एटीके ने सिर्फ तीन गोल लगा पाया था। यहाँ पर बहुत ही बड़ा मार्जिन से मोहम्मडन एस सी ने एटीके जैसा टीम को हरा दिया, जहां पर बड़े बड़े विदेशी खिलाड़ी मौजूद थे। तो दोस्तों एटीके की तरफ से तीन गोल लगाए थे, रॉय कृष्णा ने एक, जयेश राणे ने एक लगाया और डेविड विलियम्स ने एक गोल लगाया था। दूसरी तरफ दोस्तों मोहम्मडन का बहुत सारा विदेशी खिलाड़ी खेल रहा था जो कि बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके एटीके को इस मैच पे हरा दिया। एटीके के पास जॉन जॉनसन, कार्ल मैकह्यूज जैसा डिफेंडर होते हुए भी उन्होंने पांच गोल कंसीडर किया, जो एटीके के लिए एक बहुत ही शर्मनाक चीज होना चाहिए। इतना बड़ा बड़ा डिफेंडर उसके बाद पांच गोल कंसीडर किया, तो एटीके के लिए बहुत ही हाई टाइम है, अब उनको सतर्क होना पड़ेगा, अपना परफॉर्मेंस में सुधार लाना पड़ेगा। हालांकि यहाँ पर एक्सपेरिमेंट हो रहा है एटीके टीम में, लेकिन फिर भी पांच गोल कंसिडर करना कोई आसान चीज़ नहीं है, बहुत ही ख़राब चीज़ है एटीके के लिए। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से एटीके अब अपने डिफेंस में इंप्रूव करता है और किस तरह से नेक्स्ट इस सीजन में परफॉर्मेंस करता है। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट कुछ दिन पहले Jamshedpur F C versus Chennai F C का एक प्री सीजन फ्रेंडली मैच हुआ था, जिसका रिजल्ट मैंने आपको पिछले वीडियो में नहीं बता पाया था, लेकिन इस वीडियो में आपको बता देता हूं। तो जमशेदपुर एफ सी ने इस मैच पे बहुत ही धाकड़ परफॉर्मेंस देकर जीत लिया था इस मैच को। जमशेदपुर एफ सी ने टोटल चार गोल लगाया था, तीन गोल लगाया था चेन्नई एफ सी ने जवाब में। जमशेदपुर एफ सी की तरफ से सी के विनीत ने दो गोल लगाया, अंकित यादव ने एक गोल लगाया और दोस्तों सुमित पासी ने एक गोल लगाया। दूसरी तरफ चेन्नई एफ सी की तरफ से फाल्किस ने एक गोल लगाया था और केम्ब्री ने दो गोल लगाया था। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस रहा जमशेदपुर एफ सी के तरफ से। और इसके बाद दोस्तों next Bengaluru F C versus Gokulam Kerala F C एक प्री सीजन फ्रेंडली मैच हुआ, जहां पर गोकुलम केरला एफ सी ने बेंगलुरु एफ सी को हरा दिया है। दोस्तों तीन गोल लगाया था गोकुलम केरला एफ सी और एक गोल लगाया था बेंगलुरु एफ सी, और यहाँ पर बहुत ही करारा हार स्वीकार करना पड़ा बेंगलुरु एफ सी को गोकुलम केरला एफ सी के विरुद्ध।
उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आज ही उड़ीसा एफ सी अपना लास्ट प्री सीजन मैच खेला अल अरबी के साथ और अब वो वापस आ जाएगा इंडिया, भुवनेश्वर आकर वो अपना बाकी प्री सीजन खेलने वाला है। दोस्तों इस लास्ट प्री सीजन मैच पे बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया है। उड़ीसा एफ सी ने दो गोल लगाया था, दूसरी तरफ अल अरबी ने सिर्फ एक गोल लगा पाया था। तो दोस्तों उड़ीसा एफ सी का प्री सीजन बाहर बहुत ही शानदार रहा है और बाकी जो प्री सीजन अब इंडिया में उनका होने वाला है, चलिए उसके रिजल्ट क्या होता है उसके ऊपर हमारा नज़र रहेगा। तो दोस्तों ये तो हो गया कुछ टीमों का प्री सीजन अपडेट। अब चलिए बात कर लेते हैं और भी कुछ नए अपडेट के बारे में। तो पहला अपडेट है दोस्तों नॉर्थ यूनाइटेड एफ सी की तरफ से। तो नॉर्थ यूनाइटेड एफ सी का फोटोशूट कंप्लीट हो चुका है दोस्तों I S L season six के लिए और यहाँ पर इनका न्यू होम किट हमें दिख रहा है। आप लोग देख सकते हो कि लाल कलर का इनका होम किट अब लॉन्च हो चुका है। पहले सफ़ेद था, वो मुझे बहुत ही अच्छा लगता था, लेकिन इतना ज़्यादा ये हमारे दिल पे नहीं आ रहा है। इस जर्सी को अगर देखा जाए, डिजाइन को अगर देखा जाए तो अच्छा खासा तो लग रहा है लाल कलर, उसके बाद काला बॉर्डर भी हमें दिख रहा है इस जर्सी में, लेकिन मुझे सफ़ेद बहुत ही अच्छा लग रहा था। और इससे पहले जो इनका एक एवर किट था लाल कलर का, वो भी बहुत ही अच्छा था, लेकिन ये किट मुझे उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। आपका क्या राय है इस किट के बारे में, आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बेंगलुरु एफ सी ने कल ही अपना एक थर्ड किट लॉन्च किया है, जहां पर आप लोग देख सकते हो एकदम ग्रीन कलर का है। यहां पर मैं आपको कलर एकदम डिस्क्राइब नहीं कर सकता हूं, आप लोग यहां पर देख सकते हो कि कलर किस तरह का है। तो इनका थर्ड किट है ये। और दोस्तों इससे पहले उन्होंने होम किट लॉन्च कर दिया था बहुत पहले, और एवर किट इनका सफ़ेद कलर का है और ये रहा इनका थर्ड किट इस सीजन के लिए। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट केरला ब्लास्टर एफ सी ने कल ही अपना होम किट लॉन्च कर दिया है, बहुत ही बड़ा फंक्शन करके। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि होम किट में बहुत सारा चेंजेस हमें देखने को मिल रहा है केरला ब्लास्टर एफ सी के। आप लोग अगर इसको जूम करके देखोगे तो यहाँ पर आपको सफ़ेद कलर का बॉर्डर दिख जाएगा येलो कलर के ऊपर। उसके बाद दोस्तों साइड में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो दो खिलाड़ी सफ़ेद कलर का किट पहना हुआ है, जो कि दोस्तों शायद उनका एवर किट होने वाला है। तो दोस्तों केरला ब्लास्टर एफ सी ने भी अपने जर्सी में बहुत ही बड़ा चेंज किया है इस सीजन के लिए। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये जर्सी, आप ये भी कमेंट करके मुझे बता दीजिए फटाफट। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपडेट आ रहा है एटीके की तरफ से। तो दोस्तों एटीके ने अपना सात विदेशी खिलाड़ी का लिस्ट सामने ले आया है, जो कि I S L season six में परफॉर्म करने वाला है। तो दोस्तों जॉन जॉनसन और एडू गार्सिया, इन दोनों में से कोई एक बाहर जाएगा ऐसा हम लोग अंदाजा कर रहे थे और यही हुआ दोस्तों। यहाँ पर एडू गार्सिया को बाहर रखा गया है और सात विदेशी खिलाड़ी जो बाकी है उनको अंदर लिया गया है I S L season six के लिए। और मुझे लग रहा है कि किसी खिलाड़ी का अगर परफॉर्मेंस डाउन होता है तो यहाँ पर एडू गार्सिया को मौका मिल सकता है। तो दोस्तों सात विदेशी खिलाड़ी जो रजिस्टर हुए है एटीके के लिए I S L season six के लिए वो है रॉय कृष्णा, डेविड विलियम, उसके बाद दोस्तों दारिया फिदोसी, जबी हर्नांडेज, कार्ल मैकह्यूज, ऑगस्ट गार्सिया और जॉन जॉनसन। तो दोस्तों ये रहा सात विदेशी खिलाड़ी I S L season six के लिए एटीके की तरफ से। और इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपडेट आ रहा है हैदराबाद एफ सी की तरफ से। तो हैदराबाद एफ सी ने आज ही एक और नया विदेशी खिलाड़ी को कंफर्म किया है, जिसका नाम है दोस्तों गिनेस बार्नेस, जो कि जमाइका का नेशनल टीम की तरफ से वो खेलता है और पहले वो इंग्लैंड नेशनल टीम की तरफ से खेला है, लेकिन अब वो जमाइका की तरफ से खेलता है। तो दोस्तों एज ए स्ट्राइकर उनका पोजीशन है और उनका उम्र है दोस्तों इकतीस साल। और इसके बाद अगर इनके क्लब करियर को देखा जाए तो इनके पास दोस्तों अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। इन्होंने ज़्यादातर अमेरिकन क्लब की तरफ से खेला है। तो दोस्तों इनका फर्स्ट क्लब था डर्बी काउंटी एफ सी, जो कि इंग्लैंड का ही क्लब है। उसके बाद इन्होंने फुलहम क्लब की तरफ से कुछ दिन खेला, उसके बाद डॉनकास्टर रोवर की तरफ से खेला, उसके बाद दोस्तों अमेरिका चला गया, जहां पर जाकर दोस्तों ह्यूस्टन डायनामो, उसके बाद ऑर्लांडो सिटी, उसके बाद लास्ट टाइम इन्होंने खेला है दोस्तों कोलोराडो रैपिड की तरफ से, जो कि अमेरिकन क्लब है। और दोस्तों इनका अगर नेशनल टीम की बात किया जाए तो दोस्तों अपने शुरुआती करियर में उन्होंने इंग्लैंड के अंडर नाइनटीन टीम की तरफ से खेला है, लेकिन अभी वो जमाइका के सीनियर नेशनल टीम की तरफ से खेलता है। तो दोस्तों ये रहा बार्नास का प्रोफाइल, अभी तक इन्होंने जो अपने करियर में किया है उसके बारे में मैंने आपको थोड़ा बहुत डिटेल्स दे दिया। लेकिन दोस्तों बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, हैदराबाद एफ सी के लिए एक खतरनाक साबित हो सकता है। मार्सेलिनो के साथ इनका जोड़ी बहुत ही अच्छा बन सकता है। फॉरवर्ड पोजीशन पर स्ट्राइकर के रूप में ये भी काम कर सकता है। तो दोस्तों बहुत ही डेंजरस टीम हैदराबाद एफ सी भी अपना गठन कर रहा है। और इनके विदेशी खिलाड़ी के बारे में आपको एक स्पेशल वीडियो बहुत जल्द ही देने वाला हूँ। आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो बना दिया जाए और वीडियो बहुत जल्दी भी आने वाला है। और इसके बाद दोस्तों राफेल गोम, जो कि स्पेन का एक डिफेंडर है, इनको भी कंफर्म कर लिया है हैदराबाद एफ सी ने। एकदम कंफर्म न्यूज़ सामने आ चुका है। मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था कि र्यूमर्स है, लेकिन दोस्तों हैदराबाद एफ सी इनको भी ऑफिशियल कर लिया है। अब हैदराबाद एफ सी की तरफ से Rafael Gomes I S L season six में खेलने वाला है। और इसके बाद दोस्तों एक पुराना अपडेट है, मैं आपको नहीं बता पाया था, लेकिन आज मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों इंडिया का national under eighteen team under eighteen SAFF championship को जीत लिया है, जो कि उनका फाइनल हुआ था बांग्लादेश के खिलाफ। और यहाँ पर दो गोल लगाया था इंडिया ने और एक गोल लगा पाया था बांग्लादेश ने, और इंडिया ने अंडर एटीन साफ चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस जीत लिया है। इससे पहले दोस्तों अंडर सिक्सटीन टीम भी जीत लिया था साफ चैंपियनशिप, और अब अंडर एटीन टीम भी जीत लिया है। तो हमारी तरफ से इंडिया के अंडर एटीन टीम को मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन। और दोस्तों इंडिया अब अंदर से स्ट्रांग हो रहा है, इंडियन फुटबॉल अभी ग्रोथ हो रहा है, इंप्रूवमेंट कर रहा है अंदर से, जो कि दोस्तों आगे जाकर इंडियन सीनियर टीम के लिए बहुत ही फायदेमंद बात साबित हो सकता है। अभी से इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है under eighteen, under sixteen, under fifteen, तो आगे जाकर इन सभी खिलाड़ी जब सीनियर टीम की तरफ से खेलेगा तब दोस्तों इंडिया टीम बहुत ही स्ट्रांग होने वाला है, ऐसा लग रहा है। आपको क्या लग रहा है इस बारे में आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बता दीजिए। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करूँ।